सुप्रभात दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका इस चैनल पे। दोस्तों बहुत सारे डाउट्स यहाँ पे है जब EPFO SSA का फाइनल रिजल्ट आया था। वो डाउट्स किन के मन में है? जो बंदे ऑलरेडी LIC Asst में सिलेक्शन है, SBI में है, बैंक में है, FCI में, ESIC में है, उनका ये कन्फ्यूजन है कि क्या EPFO, EPFO SSA is better than all this post और नॉट। सो ये जो कन्फ्यूजन है, ये मैंने कुछ स्टडी किया है कुछ लास्ट तीन चार दिनों में, और जो कुछ मेरे दोस्त थे उनसे बात करके जो कुछ भी कंक्लूजन मैंने निकाला है, तो इस वीडियो में हम यही देखेंगे क्या EPFO SSA कौन सी कौन सी पोस्ट से बेटर है। तो सारे एंगल को मद्देनज़र रखते हुए हम ये डिस्कशन करेंगे। सो दोस्तों ये जो है वो सिर्फ हमारे व्यूज़ है, क्योंकि ये व्यूज़ सिर्फ हमारे हैं, लेकिन करियर की जो चॉइस है ये आपकी है। Means views are ours and career choice is yours. So दोस्तों let's begin with the big picture, that is EPFO SSA। अब दोस्तों बात आती है EPFO SSA के ग्रॉस सैलरी की। दोस्तों इसमें हम ये सारे एस्पेक्ट देखेंगे जो एस्पेक्ट्स यहाँ पे दिखा है कि gross salary, posting, promotion, job profile and workload. तो ये सभी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए ये पोस्ट बेटर है नहीं है ये आपको डिसाइड करना है, क्योंकि हर बंदे के जो फैक्टर्स होते हैं, कंसर्निंग फैक्टर्स, वो अलग-अलग होते हैं। जैसे कि मैं भी EPFO SSA का मेंस मैंने दिया था, मैं सिलेक्शन भी हुआ था स्किल टेस्ट के लिए, और मुझे लगता था कि मैं पास हो जाऊंगा, लेकिन कुछ इश्यूज़ की वजह से जो मुझे नज़दीक घर के पास पोस्टिंग ऑलरेडी मिला है LIC Asst में, तो और कुछ भी फैक्टर्स है, तो उसकी वजह से मैंने इसको टायर थ्री स्किप किया, ताकि यदि मैं ज्वाइन करना ही नहीं चाहता तो मैं एक बंदे का सीट क्यों वेस्ट करूँ, ऐसी कुछ सोच रख के मैंने ये एग्ज़ाम नहीं दिया था। तो चलो दोस्तों let's begin with the EPFO SSA, क्योंकि यही है मेन पिक्चर। अब दोस्तों बात आती है ग्रॉस सैलरी की। दोस्तों सबसे पहले इसका जो कन्फ्यूजन है, एक लेवल फोर की पोस्ट है या लेवल फाइव की पोस्ट है, ये सबसे पहले कन्फ्यूजन है, क्योंकि इसका बेसिक में लगभग अराउंड फोर थाउजेंड का फ़र्क है। अब ये जो बेसिक है twenty nine thousand two hundred है और इसका five twenty five thousand five hundred, मतलब लगभग थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड का यहाँ पे डिफरेंस, थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड का यहाँ पे डिफरेंस है, nine hundred sorry seven hundred का, थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड का यहाँ पे डिफरेंस है। अब दोस्तों बात आती है कि इसका ग्रेड पे जो है लेवल फाइव का ही है, क्योंकि यहाँ पे एक आर टी आई फाइल किया गया था, जो हमारे कोई दोस्त है, जो व्यूज़ थे उन्होंने ये आर टी आई शेयर किया है। इसमें दिया है what is the salary structure of EPFO, please tell the, तो उन्होंने दिया कि ये नोटिफिकेशन पढ़ लीजिएगा डेटेड सिक्सटीन में। उसके बाद क्या ये चौबीस सौ से अट्ठाईस ग्रेड पे में, हाँ जी हाँ ये उन्होंने कह दिया। इसका मतलब चौबीस से अट्ठाईस सौ ग्रेड पे में कन्वर्ट की गई, मतलब इसको L four to L five में यहाँ पे कन्वर्ट की गई है। दोस्तों प्रमोशन पॉलिसी के रिगार्डिंग भी उन्होंने दिया है कि प्रमोशन पॉलिसी जो है वो नीचे दी है। सीनियर सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट के बाद आपका प्रमोशन होता है सेक्शन सुपरवाइजर, उसके बाद आप ई ओ और ए ओ, और अंत में आप यदि इक्कीस बाईस साल की एज में यदि आप EPFO ज्वाइन करते हैं तो आपको अंत के तीन चार साल असिस्टेंट प्रोविडेंट फंड कमिश्नर की पोस्ट में प्रमोशन हो सकता है। उसके बाद वैकेंट सीट के बारे में भी आप पूछा, लेकिन वो हमें इंपॉर्टेंट नहीं है। अब दोस्तों बात क्या आती है ग्रॉस सैलरी। तो दोस्तों यदि प्रेजेंट सिचुएशन हम देखें तो यहाँ पे ग्रॉस सैलरी तो तीन सिटीज़ की होती है, एक्स वाई जेड। इसलिए मैं एक्स जो होती है सबसे ज़्यादा हो जाती है, जेड जो है सबसे लो हो जाती है। तो मैं जो कुछ भी बातें कहूँगा आने वाले वीडियो में वो वाई सिटीज़ को मद्देनज़र रखते हुए ही कहूँगा। अब दोस्तों बात आती है इसकी वाई सिटीज़ की, जो प्रेजेंट जो स्ट्रक्चर है उसके अनुसार जो सैलरी जाती है ग्रॉस सैलरी लगभग forty four forty three thousand के करीब जाती है, ऑलमोस्ट फोर्टी फोर थाउजेंड को टच कर जाती है। लेकिन दोस्तों डीए जो है सेंट्रल गवर्नमेंट अभी डीए इंक्रीज करने वाला है ट्वेंटी फोर परसेंट से जनवरी से। लेकिन यदि हम जुलाई तक बात करें, जबकि आपका ज्वाइनिंग ये मार्च में एक्सपेक्टेड है, मार्च में तो हम मार्च में यही एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपका ज्वाइनिंग मार्च तक आ सकता है। सो दोस्तों यदि जो सेंट्रल गवर्नमेंट का डीए है वो हर फाइव या सिक्स मंथ के बाद बढ़ता है, लगभग approximately four to five percent बढ़ता है। तो ईयरली हम मान के चलते हैं कि टेन परसेंट का इंक्रीमेंट इसमें टेन परसेंट का डीए उनका ईयरली बढ़ता है। सो दोस्तों यदि अभी forty four percent salary, forty four around forty three around salary है, तो लगभग वो एक सिट, वाई सिटीज़ की सैलरी आपको जून जुलाई के एंड तक आपको लगभग वो fifty nine, forty nine to fifty तक मिल सकती है ग्रॉस, और इन हैंड आपको फोर्टी फोर के अराउंड मिल सकती है। तो गुड सैलरी है। पोस्टिंग के बारे में कहो तो आपको मोस्टली इसका जो बेस है दोस्तों वो है रीजनल ऑफिस, उसके बाद डिविजनल ऑफिस और ब्रांच ऑफिस बहुत ही बहुत ही रेयर है। तो आपको यहाँ पे पोस्टिंग भी जो है मोस्टली जो मेट्रो सिटीज़ है या कुछ अच्छे सिटीज़ है उसमें ही पोस्टिंग मिलने के चांसेस है। तो इसके बारे में भी कोई इशू नहीं। प्रमोशन के बारे में हमने देख लिया है। जॉब प्रोफाइल जो है दोस्तों, इसको जॉब प्रोफाइल ज़्यादा हेक्टिक नहीं है। आपको थोड़े बहुत जो कैशियर वगैरह सिंगल विंडो ऑपरेटर जैसे जॉब से हो, क्योंकि एक क्लास थ्री की पोस्ट है, आपको वहाँ पे कैरी आउट करने हैं। और वर्कलोड के बारे में यहाँ पे कोई प्रेशर ही नहीं है, वर्कलोड आपको नहीं है। आप जो विद इन टाइम लिमिट है उसमें ये आपको जॉब करनी है, ना ही आपको एक्स्ट्रा वर्क करना है, कुछ करना है। ये सेवन सी पी सी के अंदर आता है दोस्तों। सो मेरे एंगल से E P F O S S A बहुत अच्छी पोस्ट है, क्योंकि ईयरली आपका इंक्रीमेंट यदि डी ए भी टेन परसेंट भी देख लो तो उसका लगभग टू थाउजेंड के अराउंड आपका डी ए भी बढ़ सकता है, और वन थाउजेंड के करीब लगभग पच्चीस सौ या थ्री थाउजेंड के करीब आपका D A plus yearly increment पकड़ के इतना इंक्रीज हो सकता है। तो ये अच्छा है, कोई बात नहीं। यदि आपका अदर ऑर्गेनाइजेशन में भी प्रमोशन पाँच छः साल नहीं होता है तो यहाँ पे भी पाँच छः साल नहीं होता है, लेकिन फिर भी सैलरी आपकी लगभग ढाई सौ तीन थाउजेंड तक यहाँ पे ईयरली बढ़ सकती है। टू थाउजेंड के करीब तो मिनिमम ही बढ़ जाएगी। तो कोई बात नहीं, यदि आप पीसफुल लाइफ जीना चाहते हैं, आपको ज़्यादा हेक्टिक लाइफ नहीं चाहिए, यदि आप इस सैलरी में खुश हो तो E P F O S S A जितने भी कंपैरिजन मैंने किया है सबसे बेस्ट जॉब है। क्योंकि और जो प्रमोशन पॉलिसी दोस्तों वो है उसके बारे में भी एक अंदाज़ा बताता हूँ कि ये पुरानी प्रमोशन पॉलिसी, मतलब जब पुराने लोग प्रमोशन नहीं लेते थे, पुराने लोग किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जाओ, जो ओल्ड लोग हैं उनको रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं चाहिए थी, वो प्रमोशन नहीं लेते थे। इसलिए आपको ऐसा लग रहा होगा क्योंकि मैंने तो, मेरे तो अंकल है वो तो एस एस ए ही थे, अभी भी एस एस ए ही है, लेकिन उनको प्रमोशन नहीं चाहिए था, इसलिए शायद उन्होंने नहीं लिया होगा। तो नए बंदों के अकॉर्डिंगली प्रमोशन पॉलिसीज़ भी आने वाले समय में हर ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन में डेफिनेटली चेंज होगी। जो कुछ भी ईयर से जो कुछ भी प्रमोशन पॉलिसी डेफिनेटली नए बंदों को मद्देनजर रखते हुए चेंज की जा सकती है। सो EPFO SSA, यदि मुझे आप चॉइस देते कि एल आई सी असिस्टेंट में हूँ तो किस में ज्वाइन कर सकता हूँ, तो मैं प्रेफर कर सकता था कि मैं EPFO SSA join करता, क्योंकि मुझे पीसफुल लाइफ चाहिए, एक्स मतलब वर्कलोड जो है वो मुझे नहीं चाहिए थी, पीसफुल लाइफ चाहिए, इसलिए मैं EPFO SSA choose करता। लेकिन मेरे कुछ फैमिली लिमिटेशंस थे, इसलिए मैंने उसको नहीं चूज़ किया। दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे। हाँ, जो ये सर्कुलर है वो भी आप देख लीजिएगा, 16 मई का जो उन्होंने देखने के लिए बो, बो, बोला था EPFO का आरटीआई में, और इसमें दिया गया है कि लेवल 4 से लेवल 5 में वो अपग्रेड कर दी गई है। तो यहाँ पे दोस्तों बहुत सारे बंदे बोल रहे हैं कि उनका बेसिक पे तो कम है। लास्ट बैच तो 2015 में ज्वाइन की था, 4 साल के बाद उनका तो ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो ही रहा है, तो डेफिनेटली उन्होंने तो ये इंक्रीमेंट क्रॉस कर दिया है ना, तो उनको नया बेसिक ये जो 29,200 का बेसिक है तो मिलेगा ही नहीं, क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी क्रॉस कर दिया है दोस्तों। इसीलिए ये मैं बता रहा हूँ कि ये डेफिनेटली एल फाइव में आएगा। एल आई सी असिस्टेंट दोस्तों ग्रॉस सैलरी जो है वो अभी है 30,000 जो मेरा खुद का है, और एक्सपेक्टेड है कि आपको uh, जो वेज रिवीजन अभी with in one and two month में हो जाएगा वो है 37 तक ग्रॉस चला जाएगा। उसमें आपके सोलह सौ के बेनिफिट जो है 3000 के अराउंड मिलते हैं, और जो मंथली पेपर न्यूज़ के लिए मिला के आपको 500 के अराउंड मिलते हैं। तो लगभग हम पकड़ के सकते हैं कि इनकी in hand salary 37 gross हो सकती है, 32 तक इन हैंड हो सकती है, और ये थ्री तो 35,000 तक इन हैंड सैलरी इनकी वेज रिवीजन के बाद हो सकती है। पोस्टिंग जो होता है मोस्टली ब्रांच लेवल में होता है। प्रमोशन जो है यहाँ पे डबल ए ओ के लिए मिनिमम 5 साल के लिए एलिजिबिलिटी बताई गई। इसका मतलब आपका 5 साल में प्रमोशन होगा ऐसा नहीं है, क्योंकि यदि 2000 बच्चे वेस्टर्न जोन में ज्वाइन करते हैं तो यदि वैकेंसीज प्रमोशन की सिर्फ 100 निकलती है तो दो साल दो टू थाउजेंड बच्चे तो नहीं फाइव साल पाँच ईयर के बाद अपना प्रमोशन ले सकते हैं। डेफिनेटली उनको 2-3 साल लगेंगे, तो लगभग हम यही एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि उनका प्रमोशन 8 या 10 साल के अंदर अंदर होता है। मतलब जहाँ पे EPFO का जो EPFO को मिसलीड किया जाता है कि वहाँ पे प्रमोशन 8-10 साल के बाद होता है और एल आई सी में 5 साल के बाद होता है, ऐसा नहीं है। वहाँ पे भी 8-10 साल के बाद, यहाँ पे भी 8-10 साल के बाद भी हो सकता है, क्योंकि हमारे जैसे बंदे जो एवरेज बंदे उनको तो भाई इतना ही टाइम लगेगा। जो को आप मल्टी टैलेंटेड हो सकते हैं होंगे तो डेफिनेटली आपको 5 साल में यहाँ पे प्रमोशन मिल सकता है, लेकिन ये मैं एवरेज बंदे की बात करता हूँ तो उसको 7 या 8 साल तक यहाँ पे टाइम लग सकता है एल आई सी में प्रमोशन के लिए। जॉब प्रोफाइल जो है यहाँ पे दोस्तों सेम आपको हर डिपार्टमेंट में असिस्टेंट लेवल का काम करना है, असिस्ट करना है अपने डबल ए ओ को, जो कुछ भी आपके सीनियर असिस्टेंट है, जो हायर ग्रेड असिस्टेंट कहते हैं, उनको असिस्ट करना है। सिंगल विंडो ऑपरेटर मतलब कैश काउंटर भी आपको यहाँ पे संभालना होता है। वर्कलोड के बारे में कहूँ दोस्तों, पर्सनली जो ब्रांच लेवल पे वर्कलोड होता है वो बहुत ज़बरदस्त होता है। यहाँ पे आपको मुझे खुद कभी कभी रात को आठ नौ भी बज जाते हैं यहाँ पे जब जॉब में होता, और कभी कभी इतना वर्कलोड स्ट्रेस भी आता है क्योंकि पब्लिक डीलिंग ऑर्गेनाइजेशन में तो आपको यहाँ पे बहुत दिक्कतें फेस करने को मिल सकती है। यदि आप पब्लिक डीलिंग ऑर्गेनाइजेशन में इंटरेस्टेड नहीं हो, फिर भी आपको एल आई सी ज्वाइन कर लिया है तो प्लीज़ आप एल आई सी से बेहतर है कि आप E P F O S S A की तरफ जा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों बात आती है S B I junior associate, same situation यहाँ पे भी है। ग्रॉस सैलरी जो भी अभी बड़ी है बैंकिंग रिवीजन के बाद वो thirty two thirty one thousand के अराउंड हुई है। एस बी आई का अभी तक आउट मतलब पता नहीं चला एग्जैक्टली, क्योंकि एस बी आई की सैलरी का जो स्लिप मुझे मिलना चाहिए तो अभी तक मिला नहीं है, लेकिन उनकी भी thirty thirty two thirty first तक वेज रिवीजन के बाद आई है। पोस्टिंग उनकी मोस्टली घर के पास नहीं मिलती है, लगभग दूर की दूर ही देते हैं, मुंबई रीजन में ज़्यादा वैकेंसीज होने के बावजूद। प्रमोशन पॉलिसी जो है आपको दोस्तों थ्री या फाइव ईयर के बाद आप पीओ बन सकते हैं, लेकिन यहाँ पे प्रमोशनल एग्जाम्स भी है। जो EPFO SSA में प्रमोशनल एग्जाम्स नहीं है, वहाँ पे आपको पीसफुल लाइफ है। और ये सैलरी जो आप बोल रहे हैं कि तीन चार तीन या पाँच साल में पीओ बनने के बाद सैलरी बहुत बढ़ जाएगी, लेकिन पीओ का जो स्ट्रेस है एसबीआई का वो बहुत बड़ा है, वर्कलोड बहुत बहुत बड़ा है। जॉब प्रोफाइल की कोई प्रॉब्लम नहीं, जॉब प्रोफाइल जो नॉर्मली असिस्टेंट लेवल का होता है सभी जगह पे वो सेम है। और वर्कलोड की बात तो आप करिएगा ही नहीं, क्योंकि आपको भी पता है कि वर्कलोड हमेशा बैंकिंग लेवल पे बैंकिंग एक में होता है, क्योंकि ये कस्टमर डीलिंग ऑर्गेनाइजेशन है, जहाँ पे कस्टमर डीलिंग ऑर्गेनाइजेशन होती है मोस्टली वर्कलोड ज़्यादा होता है और स्ट्रेस लेवल भी ज़्यादा होती है। तो definitely EPFO SSA SBI junior associate को भी सरपास करेगा मेरे एंगल से। यदि आपको peaceful life without study promotions, यहाँ पे प्रमोशंस भी है, प्रमोशन के लिए आपको जे आई बी सी आई बी उनकी स्कॉलरशिप भी मिलती है, जो कुछ भी है सब कुछ यदि मद्देनज़र रखते हैं और एक तरफ पीसफुल लाइफ मद्देनज़र रखते हैं तो आप EPFO SSA join कीजिएगा, ऐसा मैं आपको सजेस्ट करता हूँ। बैंक क्लर्क जो लगभग एस बी आई क्लर्क से ही मिलता जुलता है, all public sector banks same situation है जो एस बी आई में है वही बैंक में है, तो बेटर है कि आप EPFO SSA ही ज्वाइन करें। Gross salary promoting promotion job profile workload same है जैसा मैंने S B I junior associate के लिए बोला है, लेकिन क्या है लोग बहुत डिफ्रेंशिएट करते हैं, एस बी आई बहुत अच्छा है और बैंक क्लर्क जो अदर बैंक्स में वो इतना कंपेरेटिवली अच्छा नहीं। लेकिन मैं ये मान के चलता हूँ कि यदि आप अदर बैंक्स की बात करें तो, तो थोड़ा बहुत वर्कलोड वहाँ पे कम है, लेकिन एस बी आई में डेफिनेटली वर्कलोड ज़्यादा है। और पीओ तो आप दोनों तरफ बनोगे, प्रमोशन पॉलिसी जो है दोनों तरफ सेम है, डिपेंड करता है आपकी बैंक ऐसे, लेकिन बैंक बैंक होता है, वहाँ पे प्रेशर डेफिनेटली होता है यदि आप हायर लेवल तक जाते हो। लेकिन करियर प्रॉस्पेक्ट के बारे में बात करूँ तो बैंक में आपको बहुत बहुत आसमान छूने का मौका मिल सकता है, क्योंकि बहुत हायर रैंक्स पर आप जा सकते हो। यदि आपको सिर्फ प्रमोशन मद्देनज़र रखना है और बहुत हाई लेवल पे जाना है तो बैंक्स जैसा प्रमोशन इसमें किसी में भी नहीं है, वो बैंक पे भी डिपेंड करता है, लेकिन जितना फास्टर प्रमोशन पॉलिसी बैंक्स की है उतनी किसी की भी ऑर्गेनाइजेशन की यहाँ पे नहीं है। E S I C U D C definitely E S I C U D C भी एक अच्छा लेवल का जॉब था, लेकिन जब ये पता चला कि E P F O S S A L five level का जॉब है तो E S I C U D C को वो डेफिनेटली सरपास कर गए, क्योंकि gross salary, posting, promotion, job profile, workload के बारे में ई पी एफ ओ और ई एस I C मिलता जुलता है। उनकी ग्रॉस सैलरी भी सेम थी, पोस्टिंग भी मोस्टली सिटीज़ में ही होती थी, मेट्रो सिटीज़ या डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होती थी। प्रमोशन पॉलिसी बिल्कुल सेम है, आठ सात या आठ साल दस साल लग जाते हैं। जॉब प्रोफाइल बिल्कुल सेम है, सिर्फ थोड़ा बहुत ऑर्गेनाइजेशन अलग होने की वजह से यहाँ पे थोड़ा जॉब प्रोफाइल अलग हो सकता है नॉर्मल सा, लेकिन वर्कलोड के बारे में दोनों ऑर्गेनाइजेशन के ई पी एफ ओ और E S I C U D C same है। सिर्फ बात आती है ई पी एफ ओ कहाँ पे यहाँ पे एडवांटेज खा जाता है, वो है एल फाइव ग्रेड की पोस्ट है, इसलिए उसका डेफिनेटली इंक्रीमेंट जो होगा वो E S I C U D C से ज़्यादा होगा, क्योंकि डी ए जो लगता है वो बेसिक पे लगता है, और यदि basic ten percent of basic यदि पकड़ के चलो ईयरली तो तीन सौ सत्तर रुपये का आपको डेफिनेटली सौ दो सौ रुपये का ग्रेड पे का इनका डिफरेंस है, तो तीन सौ सत्तर तो डेफिनेटली हमेशा आपको दिखाई देगा मिनिमम। नेक्स्ट वन हम बात करेंगे दोस्तों F C I A G three. मेरे एक दोस्त है वो अभी एफ सी आई में है, तो उनकी जो ग्रॉस सैलरी है दोस्तों अराउंड फिफ्टी के है। पोस्टिंग जो है उनको जो डिविजनल ऑफिस है, डिविजनल ऑफिस वहीं पे मिलती है, तो मोस्टली मेट्रो सिटीज़ में होती है। प्रमोशन पॉलिसी सेम है, स्लो प्रमोशन है, एट सात या आठ साल की लगभग प्रमोशन हो जाता है। जॉब प्रोफाइल जो है वो थोड़ा बहुत हेक्टिक हो सकता है, कभी-कभी आपको फील्ड पे भी जॉब करना पड़ सकता है, ऐसा सुनने में आया है, लेकिन ये पॉसिबल भी बहुत सारे बंदे ने बोला है कि ये कभी-कभी बोला जाता है कि फील्ड पे जॉब करने के लिए बोलेंगे, लेकिन मोस्टली नहीं बोलते हैं। लेकिन वो डिपेंड भी करता है उस इंचार्ज पे क्या आपको कहाँ पे भेजना चाहता है, वो इंचार्ज पे डिपेंड करता है। लेकिन वर्कलोड के बारे में भी आपको ज़्यादा स्ट्रेसफुल नहीं होना है। F C I A G three भी एक अच्छे लेवल की पोस्ट है, यहाँ पे भी आपको कोई इश्यू नहीं है, सैलरी भी अच्छी है। तो ई पी एफ ओ को टक्कर देने के लिए सिर्फ F C I A G three मुझे थोड़ा बहुत मिलता जुलता लगता है, लेकिन अदर जो सैलरी स्ट्रक्चर के साथ साथ जो प्रमोशन पॉलिसी है, जॉब प्रोफाइल है और वर्कलोड के बारे में, तीनों पॉइंट के बारे में ई पी एफ ओ थोड़ा एडवांटेज खा सकता है, क्योंकि प्रमोशन का यहाँ पे एफ सी आई का कोई ऐसा फिक्स प्रमोशन की पॉलिसी पता नहीं चली अभी तक, हो सकती है यदि पता चलती है तो डेफिनेटली हम वीडियो लाएंगे। इसलिए मैं यहाँ पे बताता बताना चाहता हूँ कि प्रमोशन पॉलिसी के बारे में थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन मेरे पास नहीं है, जॉब प्रोफाइल के बारे में भी कम है, क्योंकि इसका रिक्रूटमेंट बहुत मतलब पहले कभी हुआ था इसका भी आइडिया नहीं है, और अभी जो हुआ है उसके सिर्फ ज्वाइन होके दो दो मंथ ही हुए हैं, तो पूरा पता नहीं चला है। उसके बाद दोस्तों जो कुछ भी कंक्लूजन मेरा यहाँ पे है वो है EPFO सबसे पहले बेस्ट है, सबसे बेस्ट है, LIC नहीं है, क्योंकि यहाँ पे एग्जाम्स वगैरह देने के बाद आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग करना है, सब कुछ जो कुछ भी है। तो सबसे पहले EPFO को मैं यहाँ पे प्रेफर करूँगा, उसके बाद LIC को, उसके बाद FCI जब से SBI junior assistant और ESIC UDC में, UDC में आपको जो कुछ भी ज्वाइन करना चाहते हैं आप उसमें से आप ज्वाइन कर सकते हैं। यदि प्रोम-, आप प्रमोशंस के लिए हायर लेवल पे जाना चाहते हैं तो SBI बेटर है। SBI और बैंक क्लर्क का जो जॉब है आपको प्रमोशंस एस्पेक्ट में सबसे आ, आगे लेके जाएगा। उसके बाद LIC आपको आगे लेके जाएगा और उसके बाद EPFO, ESIC। लेकिन सैलरी स्ट्रक्चर और पीसफुल लाइफ के बारे में देखेंगे तो EPFO सबसे बेस्ट है। उसके बाद L I C, F C I, S B I J, S B I J, E S I C, U D C and banker. So दोस्तों ये सब चीज़ें हैं आपको मद्देनजर रखते हुए आपको जॉय जॉब का जो आपका जो करियर है वो सिलेक्ट करना है। सो दोस्तों ये मेरा पूरा वीडियो जो था वो मेरे पास कुछ एक्सपीरियंस था उस पर बेस था, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया। यदि किसी को लाइक करता है इसमें कुछ मतलब खामियां भी नज़र आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, क्योंकि इसमें मैं, मैं खुद में भी कुछ सुधार करना चाहता हूँ खुद के नॉलेज में। सो दोस्तों thank you for watching this, have a nice day, have a lovely have bright future ahead, good bye and best luck.